शाहिना के किचन में आपका फिर से एक बार स्वागत है आज मैं मॉमूज बनाने जा रही हूं मॉमूज के लिए ये दो कप मैदा है ये कश्मेरी मिर्चे ये तीखी मिर्चे ये काली मिर्चे जीरा है ये लहसन और मिर्च करस किया हुआ है यहां हमने प्यास और बंधा को भी को करश कर दिया है दुगा दबा करके पानी को हमने निकाला है इसमें बहुत पानी होता है अब वहत आदमी कपड़े में बांग करके कपड़े से निचोड़ देते हैं यह देखिए पानी देखिए कितना निकला है पानी देखिए ज्वाल निकलेगा पानी इसके बाद हम इसको उलट करके सब समान बनाएंगे दूसरे बॉल में निकाल करके निकला है नहीं पानी निकलता है यह छोटा सा फूलता बंधा को भी का अप्यास का अब मैं इसमें हलका सा यह कश्मेरी मिर्च दे रहे हैं रेट कलर के लिए कि दे रहे हैं थोड़ा सा आप अपने हिसाब से देंगे जितना तिखा खाती है यह काली मिर्च है अप्यास जीरा जीरा पोड़ा भी परता है अमना नहीं दिया है यह नामा था यह ती लासा नाद्रा प्रस्किया हुआ कि थोड़ा से इसमेरी फैंग देंगे अब यह हमारा मोज का मसाला त्यार हो चुका है कि एक कप मादा दिया कि यह था कप मादा लिए डेर कप है नमक लिए थोड़ा सा हलका सा रिफान इसमें बस इन सरी चुझें को मिक्स करेंगे हाँ तरीके का बनता है मतन का भी बनता है चिकन का भी बनता है कि मेका हलका सा पानी देंगे हलका पानी देंगे यह देखिए यह हमारा मैदा चाहिए हम जैसा चाहिए उसी हिसाब का अब इसको मैं मिला करके 20 मिनट के लिए रख दूंगी जब अब हलका सा रिफाइन लगा देंगे तो चिप पर जाएगा रिफाइन लगाना जरूरी है आई तो दस बाराट हो जितना आच जिए एक बार में अतना लगा देना है यह देखिए बेलोंगे तो भर करके भरोंगे यह हम बेल रहे हैं तीन छो तिन नौठो अभी आधा एक बॉल में हुआ है इसी छोटी-छोटी यह बेल आएगी यह देखिए हमने डाला इसको गोड़ा जाता है कि पिलेट के तरह की तो बीडर्शेशी करके असे चूनिंद्स दिया जाता है बिसम लभी रहें हमने रहें ऐसे हैं है इस अ आज़र के की देख देखिए देखे कि यह हो गिए तरीक से की ऐसे बना के रखा है मानें असी इस धहित द्या जाता है मेदल से देदिग गडितल और देद्बख रहा है बहुत तरीके के हमने नौ पीस इसमें डाला है बना करके अब इसको ऐसे ढग देंगे शिशा से इसको और बनाते हैं और यह देखें यह हमारा हो चुका है इसको हम निकालेंगे अभी अब बहुत अच्छा बना अब बिस्मिल्लाइक रमाने रहीं यह देखिए यह हमारा हो चुका है अब मैं इसको सर्विसिंग बपलेट में निकालके दिखाऊंगे यह हमारा मुमूज तैयार हो चुका है बताने में समझाने में कोई भी गलती होगी तो माप करेंगे नए हम सब्सक्राइब करेंगे पुराने हमें तो कॉमेंट लाइक शे करेंगे और हम हमें बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है बार बार की प्लीज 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 सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें असलाम अलेकूं